हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's creative garden. फ्रेंड्स, आज जो है हम आपको बताएंगे कि गुलाब यानी कि रोज़ को किस प्रकार से कटिंग से ग्रो किया जाए। यहाँ पर जो हम ले रहे हैं ये देसी गुलाब ले रहे हैं। इंग्लिश गुलाब की कटिंग हमारी तो अभी तक एक बार भी सक्सेस नहीं हुई है, तो वो हम आपको नहीं बताएंगे। तो फ्रेंड्स, कटिंग की जो आप कटिंग लोगे तो उसकी मोटाई जो ब्रांच लो वो हमेशा अच्छी लो, अच्छी मोटाई रहे, कम से कम पेंसिल या पेन के बराबर तो मोटाई रहे। देखिए ये जो पतली पतली ब्रांचेस हम काट रहे हैं, ग्रो तो ये भी कटिंग से हो जाती हैं, फ्लावर भी आते हैं, लेकिन दोस्तों कई बार हमारा जो एक्सपीरियंस रहा है वो ये है कि जब मई जून आता है तब वो कट वो जो पतली ब्रांचेस की जो आप प्लांट ग्रो होते हैं वो मर जाते हैं उसमें। तो कटिंग की जो लंबाई हम ले रहे हैं ये कम से कम आठ इंच के लगभग ले रहे हैं। आप जो है कोशिश करना कि छः इंच से बड़ी और दस इंच से छोटी लीजिएगा, छः से दस के बीच में बेस्ट रहती है। तो सारी cuttings काट ले रहे हैं। देखिए यहाँ पर जो मेरा स्केटियर है ये थोड़ा गंदा है, जंक लगा हुआ है, तो प्लीज़ इग्नोर करिएगा। मैं हमेशा सोचती हूँ कि नया ले लूँ, लेकिन भूल जाते हैं। जब कटिंग वगैरह लगाओ तभी याद आने लगता है हमको, तो प्लीज़ प्लीज़ इग्नोर करिएगा। तो सारी कटिंग हम काट लेते हैं। फ्रेंड्स, एक्चुअली में ये कटिंग जो है ये मेरी फ्रेंड ने हमको दी है, क्योंकि उसके यहाँ अभी तक ग्रो रोज़ गुलाब की जो थी प्रूनिंग ही नहीं हुई थी, कटाई छटाई नहीं हुई थी। आज जब मैंने उनके यहाँ ये बात बोली कि अरे इसकी कटाई छटाई करो तभी फ्लावरिंग अच्छी होगी, तब उन्होंने काटा। फिर उन्होंने कहा कि मेरे लिए भी गुलाब को ग्रो कर दीजिए, तो उन्हीं ने हमको दिया है कि उनके लिए मैं ये ग्रो कर रही हूँ। तो अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब भी रोज़ को आप लगाओ तो जो rose plant का जो नीचे का हिस्सा रहता है, जो मिट्टी में जाना चाहिए, वो मिट्टी में हर हालत में जाना चाहिए। इसकी पहचान आप कैसे करोगे? तो देखिए ये जो कांटे निकले रहते हैं ना, तो कांटों का झुकाव जो रहता है ये हमेशा नीचे की साइड रहता है, और जो आई रहती है, नई ग्रोथ रहती है, ये ऊपर की तरफ रहती है। तो ये ध्यान रखना, अगर आपने उल्टी कटिंग लगा दी, मतलब ऊपर का हिस्सा मिट्टी में खोस दिया, तो कटिंग हमेशा फ्लॉप हो जाएगी, फेल हो जाएगी। तो जब भी कटिंग आप मिट्टी में दबाओ तो एक बार चेक कर लेना कि नीचे का हिस्सा, कांटों का झुकाव जो है नीचे की तरफ है कि नहीं है। यहाँ पर जो हम मिट्टी ले रहे हैं, यहाँ पर मैंने इसमें मिट्टी जो बालू होती है, बालू और अपनी गार्डन सॉइल बराबर मात्रा में मिला लिया है, उसी में ग्रो कर रहे हैं। बिल्कुल साधारण ढंग से कर रहे हैं और कंकड़ पत्थर सब हटा लिए हैं। फ्रेंड्स, एक्चुअली में मैंने भी कटिंग ग्रो करी थी और उसका वीडियो भी बना रहे थे, लेकिन हमारे एक रिश्तेदार आए, जब उन्होंने देखा मेरे पास इतनी बढ़िया हो गई है, ग्रो हो गई है, तो उन्होंने मांग ली हमसे। इतनी बड़ी, देखिए एक इंच तक हम गड्ढा कर रहे हैं और ये जो इसका जो गहराई है एक इंच तक रख रहे हैं और थोड़ा सा देखिए मोटे मार्कर से कर रहे हैं ताकि कटिंग को ज़रा सा भी प्रेशर ना हो डालने में, नहीं तो जो टिश्यूज़ नीचे के होते हैं ना वो डैमेज हो जाते हैं। अच्छा, जो हमने कट लगाया था वो हमने तिरछा कट लगाया था कटिंग में अपने गुलाब की।
वो वाला भी हमारे रिश्तेदार ले गए, उनको बड़ा अच्छा लगा। ये एक इंच तक का हम डाल रहे हैं इसमें। आप तो जानते ही हैं जब प्लांट लवर्स किसी के यहाँ जाते हैं, कितने भी वो सभ्य रहें, लेकिन <laughs> दोस्तों उनका मन डोल जाता है जब अधिक अच्छे अच्छे प्लांट्स देखते हैं। क्योंकि मैं खुद ये काम करती हूँ, मैं भी किसी के यहाँ जाती हूँ, बहुत चीज़ दिखती है तो प्लीज़ प्लीज़ करके एक दो तो मैं ले ही लेती हूँ। तो मेरे यहाँ भी यही हुआ, जब उन्होंने देखा कि गुलाब कितने सारे प्लांट लगे हैं तो उन्होंने हमको कहा, पूरा मेरा ऐसे ही वो भी था ट्रे टाइप की, तो उन्होंने कहा, फिर हमने दे दिया। हम कहा चलो कोई बात नहीं, मेरे यहाँ तो काफ़ी लगा हुआ है, ग्राउंड फ्लोर में भी है, बहुत लगा है मेरे यहाँ गुलाब। तो हमने कहा चलो जाने दो, तो दे दिया मैंने उनको। तो अब कटिंग लगाने के बाद चारों तरफ से देखिए ऐसे दबा ज़रूर दीजिएगा अच्छी तरीके से, खूब अच्छे से दबाइएगा ताकि बिल्कुल हवा ना जाए। और इसके बाद जो है आपको कटिंग को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना है, अच्छे से ज़रूर दबाइएगा, नहीं तो अगर हवा जाती रहेगी तो फंगस पैदा हो जाएगी जो आपकी कटिंग को ख़राब कर देगी। तो इस चीज़ को दबा ध्यान रखना, जब कटिंग लगाओ तो चारों तरफ से दबा दो ताकि कटिंग जो है हिले डुले नहीं बिल्कुल भी। इसको आप छायादार जगह पर रखेंगे। मिट्टी जो थी पहले से हमने हल्की सी मॉइस्ट कर रखी थी, अब भी अच्छे से पानी डालेंगे ताकि ड्रेनेज होल से पानी निकल जाए बिल्कुल। और इसके बाद इसको हम अंधेरी जगह नहीं रखेंगे, ऐसी जगह रखेंगे जहाँ उजाला सा रहे, डायरेक्ट धूप ना लगे। वैसे प्लांट्स के बीच में भी रख सकते हैं, लेकिन फिर भी हम अभी नहीं रखेंगे क्योंकि अभी जो है ये नवंबर है, छब्बीस नवंबर है, धूप में तेज़ी है इस समय। तो दोस्तों अभी एक डेढ़ महीने तक तो बिल्कुल भी कटिंग मत हिलाइएगा, ग्रो होती रहेंगी। फिर मिलेंगे आपसे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।